हाई फ्रेंड्स वेलकम बैप तो मैं चैनल फ्रेक्शन मीन हिंदी और फ्रेंड्स आज मैं आपके चाशे शेयर करने वाली हूँ एक रिव्यू यह रिव्यू है नेवी अवोडी लोशन एलो हाइडरेटिंग 24 रेफ्रेशिंग मॉस्टिराइजर की है तो डीप जरूरत है क्योंकि मारी स्किन जल जाती है सन की वज़े से और पानी की कामी हमारे शरीम में ज्यादा रहती है तो यह इसकिन फीलिंग रिच लाइट एंड रिच डीप मॉस्ट्राइजराइज सीरम यह है नीविया का और यह 400 ml आता है 300 पैसेट रुपे का 365 रुपीज का औ यह बहुत अच्छा है साथ ही इसमें आता है पंप जिससे आप इसके निकाल सकते हैं और यह अलोगरा है जो मारी स्किन को मॉस्ट्राइज करता है नमी बनाए रखता है तो यह बिल्कुल भी चिप चिप नहीं है और यह आता है मैं अभी इसको आपको खोल के दिखाती हू है यह आता है इस तरीके से तो एक सिर्म की तरह ही होता है जो बहुत लिकुर्ण होता है अरहनी होता है आप देख रहे हैं कितने असानी से उपर से नीचे आ रहा है काफी पतला होता है तो इसको आप वाइट कलर का है आप इसको देख पा रहे हैं और यह देखिए इसकी जरासी क्वाइंटिटी है और यह काफी होता है आपकी स्किन में बहुत अच्छे से फैलता है क्योंकि हैलोवर है तो आपकी स्किन को मौशराइज करता है और इसमें बहुत हलकी सी खुद्बू आती है तो इसको मैं अपने हैंड पे अपलाएगर के आपको बता रही हूँ आपको फर्क खुदी नजरा जाएगा और बहुत अच्छे से इसके लगाने के बाद आपको कुछ भी चिपचे पापन नहीं लगता है कोई ऐसा नहीं लगता है कि कुछ ओईली चीज लगा की रखी है यह ऐसा लगता है बिलकुल लाइट हमारे स्किन पर रहता है जैसे अपने बोड़ी पॉलिशिंग करा ली हो और हाइड्रेट रखता है मारे स्किन को 24 हावर्स के लिए तो यह रेली में वक करता है तो डीप मॉस्चराइज करता है आपकी स्किन को और सबसे अची बात है हाइड्रेट करता है और इसका फिनिशिंग ऐसा लगते कि आपने बहुत अच्छी सी फिनिशिंग आती है आप मेरे दोनों हाथों में देख सकते हैं का यह रहे हैं फिनिकार करो में सब्सक्राइब कर तो यह आपको बाड़ पर और उच्छा है और मुझा अच्छा है चालेट अर पावेंस झाल झाल